नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपके अनुरोध पर। दोस्तों, आपके अनुरोध पर आज मैं आपको बताऊँगा भारतीय फ़िल्म के मशहूर कैरेक्टर आर्टिस्ट राशिद खान, इनके जीवन परिचय के बारे में बताऊँगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें। वीडियो के नीचे रेड कलर का बटन है, उसे दबा के सब्सक्राइब करें। बाजू में इकबाल है, उसे भी दबाएँ ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। राशिद खान एक कैरेक्टर आर्टिस्ट जिन्होंने कई सारी फ़िल्मों में काम किया। राशिद खान का जन्म 5 जुलाई 1915 को बड़ौदा, गुजरात में एक गरीब परिवार में हुआ था। उन्होंने अपने बचपन का अधिकांश समय गुजरात में गुजारा, वो भी बहुत गरीबी से। उनके माता पिता उनकी स्कूल की मासिक फ़ीस चुकाने में असमर्थ थे तो वो स्कूल छोड़ने के लिए मजबूर हो गए। इसके बाद उन्होंने आजीविका कमाने के लिए अपने सामने आने वाले कोई भी छोटी मोटी नौकरी कर ली। अक्सर वो कुली के रूप में काम किया करते थे अलग अलग प्रकार के काम किया करते थे। राशिद खान की रुचि पेंटिंग करने में थी। वो अभिनेता के रूप में अपने करियर को नहीं बनाना चाहते थे। राशिद खान ने अपने स्कूल के दोस्तों के साथ मिलकर एक नाटक में काम किया, जिसमें उनके प्रदर्शन को देखते हुए डॉक्टर अंबालाल पटेल बेहद प्रभावित हुए। डॉक्टर अंबालाल पटेल सागर मूवी टोन के पार्टनर थे। उन्होंने उनका काम देखकर सागर मूवी टोन में काम का प्रस्ताव पेश किया, लेकिन राशिद खान ने विनम्रता से अस्वीकार कर दिया। आजीविका कमाने के लिए राशिद खान ने मुंबई का रुख किया। यहाँ पर उनकी मुलाकात एक चित्रकार से हुई, जो फ़िल्म रीलों में चुनिंदा दृश्यों को रंग देता था। राशिद खान ने तुरंत ये कौशिक सीख लिया और जल्द ही वो खुद ही रीलों पर पेंटिंग करने लगे। हालाँकि फ़िल्मों की पेंटिंग से उन्हें बड़ी आय नहीं मिलती थी। उन्होंने बॉम्बे में ऑल इंडिया रेडियो कार्यालय में प्रोडक्शन टीम के सदस्य के रूप में काम करना शुरू किया। ये काम उन्हें उनके दोस्त की वजह से मिला और वो वहाँ काम करते हुए इंडियन पीपल्स थिएटर एसोसिएशन से जुड़ गए, जिसे हम इप्टा के नाम से जानते हैं। इप्टा में बलराज साहनी, जो कि महान एक्टर, राइटर और रंगमंच से जुड़े हुए थे, जो कि लंदन से लौटे हुए थे। इप्टा में वो एक नाटक जुबैदा का निर्देशन कर रहे थे। नाटक के लिए अभिनेताओं की तलाश चल रही थी। ऐसे में उनकी नज़र राशिद पर पड़ी, जो कि इंडियन कॉफ़ी हाउस में दिखाई दिए, जिसके साथ उन्होंने गहन बातचीत की। पहली नज़र में ही बलराज साहनी को यकीन हो गया था कि वो इस काम के लिए बिल्कुल उपयुक्त है। बलराज साहनी उन दोनों जुबैदा नाम के नाटक का निर्देशन कर रहे थे और उन्हें अपने प्ले में राशिद खान के लिए एक कैरेक्टर परफेक्ट लगा। उन्होंने राशिद को इस काम का प्रस्ताव दिया, लेकिन उन्होंने इस काम को करने से मना कर दिया। उन्होंने रेडियो पर नौकरी करना जारी रखा और उन्होंने कहा कि ये मेरी रोजी रोटी है, लेकिन बलराज साहनी उन्हें मनाते रहे और एक वक्त ऐसा आया जब वो मान गए। शो के प्रीमियर के केवल चार दिन पहले उन्होंने ये प्रस्ताव को स्वीकार किया। इस नाटक की सफलता के बाद इप्टा ने एक फ़िल्म बनाने का फैसला किया। धरती के लाल, जो कि 1946 में आई, बनाने का फैसला किया और इसमें राशिद खान ने एक पुजारी की भूमिका निभाई, जो गाँव के बच्चों को पढ़ाता भी था और पूजा भी करता था। जुबेदा के साथ अपने कार्यकाल में राशिद खान को नाटकों से प्रेम हो गया, एक्टिंग की तरफ़ इनका झुकाव बढ़ गया। इसके बाद Dev Anand के साथ उन्होंने काफ़ी फ़िल्मों में काम किया। नवकेतन के साथ उन्होंने लंबे समय तक प्रत्येक फ़िल्मों में कैरेक्टर आर्टिस्ट के रूप में काम किया। बाजी उन्नीस सौ इक्यावन, जिसका निर्देशन गुरुदत्त कर रहे थे। ये पहली फ़िल्म थी नवकेतन की। राशिद खान इसमें होटल मालिक पेड्रो की भूमिका में थे। इसके बाद वो लगातार नवकेतन के साथ जुड़े रहे, जिसमें उन्होंने अफसर, जो कि 1950 में आई, इसमें एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। नवकेतन की अधिकतर फ़िल्मों में राशिद खान ने काम किया। प्रतिभाशाली और बहुमुखी चरित्र अभिनेता थे राशिद खान। अपनी हर भूमिका में उत्कृष्ट प्रदर्शन करते थे, चाहे वो बारटेंडर की भूमिका हो या फिर एक जुआरी के रूप में उन्होंने Taxi Driver, जो कि उन्नीस सौ चौवन में आई थी, इसमें उन्होंने अभिनय किया था। काला बाज़ार, जो कि 1960 में आई थी, इसमें वो सिनेमा हॉल की टिकट बेचने का काम करते हैं। और रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म तेरे घर के सामने, जो कि उन्नीस में आई थी, इसमें वो बांसुरी बजाने वाले एक कैरेक्टर के रूप में थे। राशिद खान ने अन्य बड़े निर्माताओं और डायरेक्टरों के साथ काम किया, जिसमें है जिया सरहदी की हम लोग, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में आई, केदार शर्मा की बेदर्द उन्नीस सौ इक्यावन में आई, बिमल रॉय की पारख, जो कि 1960 में आई, दो दूनी चार उन्नीस सौ अड़सठ में आई, अमर कुमार की गरम कोट 1955 में आई, मोनी भट्टाचार्य की फ़िल्म आई उसने कहा था, जो कि 1960 में आई, राज खोसला की बम्बई का बाबू आई, जो कि 1960 में आई, बप्पी सोनी की एक फूल चार कांटे, जो कि 1960 में आई, लेख टंडन की प्रोफेसर, जो कि उन्नीस सौ बासठ में आई, इसमें वो नज़र आए। राशिद खान की मृत्यु उन्नीस सौ बहत्तर में माहिम में मुंबई में इनका निधन हो गया। दोस्तों, एक बार संक्षिप्त में फिर से राशिद खान के बारे में जानकारी देना चाहूँगा। राशिद खान एक भारतीय चरित्र अभिनेता थे। उन्होंने 1940 की फ़िल्म धरती के लाल से अपने अभिनय की शुरुआत की। 1946 से लेकर 1973 के बीच उन्होंने 60 से अधिक फ़िल्मों में अभिनय किया। वो अक्सर Dev Anand के साथ नज़र आते थे, जैसे कि Afsar, Baazi, Taxi Driver, Tere Ghar Ke Samne, Bombai Ka Babu, Kala Bazaar जैसी सुपरहिट फ़िल्मों में उन्होंने अहम भूमिका निभाई। उन्होंने 1973 की फ़िल्म Banarasi Babu तक काम किया।
1950 के दशक से लेकर 1970 के दशक की शुरुआत तक उन्होंने Raj Kapoor, Shammi Kapoor, Dharmendra, Rajesh Khanna, Amitabh Bachchan सहित कई प्रसिद्ध अभिनेताओं के साथ काम किया। राशिद खान की मृत्यु मुंबई, महाराष्ट्र, माहिम में सन 1972 को हो गई। राशिद खान ने वैसे तो बहुत सारी फ़िल्मों में काम किया, मैं इनके कुछ प्रमुख फ़िल्मों के नाम आपको बता देता हूँ। 1946 में Dharti Ke Lal, जहाँ से इन्होंने डेब्यू किया था और इसमें वो पुजारी बने थे और बच्चों को पढ़ाया भी करते थे। 1950 में Afsar, उन्नीस सौ इक्यावन में नादान, बाजी, मुन्ना, उन्नीस सौ चौवन में Taxi Driver, श्री 420, मकान नंबर 44, 1955 में गरम कोट, यास्मीन, नौ दो ग्यारह, उन्नीस सौ सत्तावन में काला पानी, Kala Bazaar, 1960, प्रोफेसर उन्नीस सौ बासठ, शहर और सपना उन्नीस सौ तिरसठ, तेरे घर के सामने उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ पैंसठ में मार्गदर्शन, उन्नीस सौ अड़सठ में दुनिया, उन्नीस सौ अड़सठ दो दूनी चार, उन्नीस सौ उनहत्तर में राजकुमार जुआरी, उन्नीस सौ इकहत्तर में ऐलान प्यार की कहानी, उन्नीस सौ बहत्तर में एक नजर। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों मैंने आपको जो जानकारी दी है वो आपको जरूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाजत दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।